कि प्यारे दोस्तों आज हम आपको बताएंगे कि सफलता के लिए हमें कौन सा मोटिवेशन मिलना चाहिए देखिए कि हमारी जो सोच है ना हमेशन ही पॉजिटिव होने चाहिए कभी भी नेगिटिव होने चाहिए उस सोच को हम कैसे progressive way में लेके जाते हैं आज हम ये सीखेंगे देखो सबसे पहले है ये चार नियम है आपने अपनी सोच को बदलना है जो सफलता है वो आपके सोच में है कहीं बाहर नहीं है पहली बात count your God gifts only देखें हम जिन्दगी में और एक दिन में बहुत सारी चीज़ें सोचते हैं तो हमें ये देखना पड़ेगा कि हम क्या सोचते हैं हमें सुबा से लेकर शाम तक जो प्रमात्मा ने हमें बहुत सारी gifts दिये हैं उसके बारे में हमें सोचना चाहिए ऐसे ऐसे गिफ्ट दिये हैं जिससे हमारी जो सोचा वो पोज्टिय होगी देखो परमात्मा ने हमें आँखें दी हैं, कान दी हैं, बहुत सारे और्गन्स दी हैं, लाथ, हात, दिमाग, दिल दी हैं तो एक एक बात के विश्य में आप जतना सोच सकते हो उतना सोचिए जैसे आँखे हैं, एक आँख को बनाने के लिए प्रमात्मा ने पदा नहीं कितने मिलियन सेल को आपस में जोइंट किया है, तब ये आँखे बनी हैं, अगर प्रमात्मा हमें अंसक्सेसफुल देखना चाहता, वो चाहता कि इनसान असफल रहे, तो हमें अंधहा बनाता, बह हमें सब शक्तियां दी, हमारी आँखे हैं, कान हैं, हाथ हैं और लाते हैं, तो इनकी मदद से हमने अपनी सफलता को आप चुनना है, आपके पास सब कुछ है, सिर्फ प्रमात्मा के दिये हुए, जितने मी गोर्ड गिव्ट्स हैं उसका धन्यवाद कीजिए, हर रोज उसक शक्ति के साथ आगे बढ़े हैं, देखिए कि आपके अंदर खून है, प्रमात्मा ने इस ब्लड को बनाने से पहले इतनी जड़ी बूटियां, फल, सबजियां बना दी, ताके मनुश्य जो है, मेशा सुखी अरे, तथा बहर जिन्दगी में सफल अरे, दूसरी बात आपन आपने सोचनी है, इन तीरी सिवर केपेस्ट्री हैं, देखो, जब तक आप नोर्मल केपेस्ट्री में काम पर होगे, जिन्दगी में कभी सफल नहीं हो सकते, जैसे मैं ये कह सकता हूँ, आप एक डाइमंड की मिसाल लो, डाइमंड एक है, कीमती है, अभी वो मार्किट में बहुत जादा कौन्टिटी में नहीं है, तो उसके डिमांड है, आप अपने आपको एक डाइमंड समझिए, आपकी जो एफिशनसी है, आपके जो एफ़र्ट्स हैं, ऐसे होने चाहिए, की आपकी डिमांड हो मार्किट में, अपने आपको आपने कीमती बनाना है, तथा ऐ ऐसा बनाना है जो आपके जैसा ना हो, देखो इनसान किसी चीज़ को हाथ लगाता है, उसकी पता नहीं कितने डॉलर कीमत हो जाती है, जितने बड़ी बड़ी मिल्टिनेशनल कंपनीस हैं, कॉर्परेशनस हैं, उसमें हैं क्या, इनसान ही हैं, पर वो कई देशों में अपन आपने लोगों के सामने जब रखना है, तब आपने उसे इस तरह से पेश करना है कि वह चीज जो आप दे सकते हैं, दूसरे ना दे सकें, जो इसकिल आप में हों वो दूसरे में ना हों, कभी बे किसी की कौपी मत कीजिए, समझीए, जो आपकी अंडरस्टेंडिंग है उस के साब से आगे बढ़िए तो आप जीवन में बहुत ही सकसेस हो सको गए हैं तीसरी बात है वान मौर किलमेटर फॉर सकसेस आप सोचते हो के बस यहां मेरी सफलता मुझे प्राप्त हो जाएगी तो आप गल्थ हो सफलता के लिए एक किलमेटर आपको और चलना पड़ेगा ज क्योंकि सफलता हमेशा ही जहां हम सोचते हैं उससे आगे होती है तो आप हमेशा सोचिए तथा पेशन्स से अगर आपने हार्ड वर्ड जाला किया मान लो आपने बहुत जाला स्टेड़ी की तथा आपको जोब नहीं मिली मान लो कि आपने बिजनस किया उसमें फेल हो गए उस समय यह है सोचिए कि यह है अभी फर्स स्टेप है अभी दस स्टेप मुझे आगे चलने हैं एक क्लिमेटर में आप देख लीज़े बहुत सारे स्टेप्स होते हैं जब भी आप असफल हो तो उसको पहला स्टेप मानियो और लास्ट अभी आगे है चोता है दा यूज अफ दा पावर ऑफ च्वाइस आप चुन सकते हो आपको अदिकार है प्रमात्मा ने आप में बहुत साई शक्तियां दी हैं आपको उस शक्तियों का यूज कहां करना है यह आपने बताना है शक्तियां आपके पास है यह सोचिए अब इस शक्ति जो च्वाइस की शक्ति है चुनने की शक्ति है इस से इमानदारी से तथा अपनी बुद्धी से आपने इसमाल करना है आप किसी से लव कर सकते हो या हेट कर सकते हो अब आपने चुनना है ठीक है वो आपका दुश्मन है पर दुश्मन से भी आपने लव करना हेट नहीं करना दुश्मन ही अपनी जगापे है किसी में आपको दुखा दे दिया तो भी आप दो चीज़ें चुन सकते हो लाव और हेट अपनी भावनाओं के उपर काबू कीजिए लाव को आपने असेट करना है क्योंकि यह सफलता के लिए आप शक है हेट या डरना या किसी से गरना करना आप में डर पैदा करेगा या आप उसको मार दोगे या वो आपको मार देगा प्यार में तो सिर्फ त्याप की भावना होती है दूसरा है लाव और क्याई हम खुश भी हो सकते हैं हम दुखी भी हो सकते हैं बहुत बार हमने यह देखा है जब हालात ऐसी हो सिच्वेशन हमारी एडवर्स हो तो हम दुखी हो जाते हैं चिलाती हैं इससे क्या बनेगा शक्तियां आपके पास थी प्रमात्मा ने दो शक्तिया थी उसमेंजे एक को चुनना था या आपने खुश होना है या आपने चीकना है चिलाना है तो क्यों न हसें ये जिम्दगी जो है हसने के लिए अप्रिशेशन और कम्प्लेइन देखो ऐसी दो शक्तियां और भी हैं कुछ लोग परशनसा करते हैं लोगों का उद्शाह बढ़ाते हैं कुछ लोग घटाते हैं कम्प्लेइन करते हैं शिकायब करते हैं ये बंदा अच्छा नहीं है, ये बंदा अच्छा नहीं है, हम जब अच्छे बनेगे तो appreciation, हम अपनी ना चाहें, दूसरों के हमें करनी चाहिए, क्योंकि जब इंसान अपनी appreciation करता है, तो वो चापलूसी हो जाती है, पर जब दूसरों के अच्छे काम अच्छाना, ठगना, फ्राड करना, इन दोनों में से एक को आपने चुनना है, तो क्यों ना लोगों को अच्छे कामों के लिए डोनेट किया जाए, कहीं किसी का भोजन का लंगर चला रहा जाए, कहीं किसी को शक्षक के लिए आगे आया जाए, निश्काम सेवा की जाए, इसेड लोगों को दोखा दे के पैसा चुराना हो, ऐसे डूइंग वर्ग और अवर्डिंग वर्ग, कुछ होते हैं आजसी व्यक्ति, हर काम में जी को चुराते हैं, वो जिए को शफ़न नहीं हो सकते, आपको काम है कर्म करना, डूटी है, आपको हाथ पैर इसलिए प्रमा अब अब आफ़ लिखा गए हो, मन में एक ख्याल आता है कि अब आतम हत्या कर लेनी चाहिए, तब भी एक चॉइस है आपके बास, कि जीना है, या शूसाइड करना है, आतम हत्या कर देना है, तो आपने इनको चुनाव करना है, अगर जिंदगी में सक्सेस होना चाहते हो, जिन्दगी में याद खिए हमेशा ही लव करना है जिन्दगी में याद खिए हमेशा ही खुश रहना है और अब भासाना है अब आप भी हसना है जिन्दगी में हमेशा याद दोनेट, बलर डोनेट, एजुकिशन दोनेट, काम से जीनी चुलाना, जादा से जादा लोगों की सपोर्ट के लिए काम करना है और इन लास्ट हमें जीना है, दुखो सुखो हम एक संकल अपनी जिन्दगी में हमेशा ही करना है कि मैं इस जीवन को खुशाल बना के रहूंगा जो दुख थे जो तक्लीफ थी जो असफलताएं थे मैं वो सभी को पी जाऊंगा और एक दिन मैं सफल होके रहूंगा जब यह आपका संकल्प रहेगा तो यकीन मानिए आप जिंदगी में बहुत ही जादा सफल होंगे धन्यवाद